ओके, अब यहाँ पे इस आईडी का रैंक वगैरह देख लो। रैंक चल रहा है कुछ 2000 के आसपास, ठीक है। यहाँ पे 140 का रिक्वायर्ड है, अगर 200 का प्लस हो जाता तो कॉन्कर हो जाता, लेकिन भाई यहाँ पे इसमें दो तीन घंटे लगभग वेस्ट हो चुके हैं। यहाँ पे देख लो भाई हैश टैग सेवन हैश टैग चौदह हैश टैग बाईस ऐसे मरा हूँ, यही तीनों मैच मैं खेला हूँ, ठीक है। बाकी यहाँ पे भैया जी माइनस भी काफी खाए हैं। बाकी यार किन किन सिचुएशन में मरा हूँ वो आप गेम प्ले देखो, खुद ही पता चल जाएगा। अब ये हमारी सेकंड आईडी, इसमें रिक्वायर्ड है यहाँ पे 93 का रैंक चल रहा है 1500 के आसपास। ट्राई करूंगा इस आईडी में आज Conqueror लगा दूं, ठीक है। और दूसरी जो एक सूट वाली आईडी है उसमें कल लगाऊंगा। सो हेलो मेरे भाइयों, क्या हाल चाल, I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। और भाई आज है हमारे रैंक पुशिंग का सोलहवां दिन, ठीक है। और आप सभी का रैंक पुशिंग भी अच्छा चल ही रहा होगा। खैर जिनका अच्छा नहीं चल रहा तो कोई बात नहीं भाई, ठीक है। हर एक अच्छे दिन के बाद बुरा दिन आता है, हर एक बुरे दिन के बाद अच्छा दिन आता है, तो आप लोग वेट करो। अगर माइनस लगता है तो थोड़ा सा वेट कर लिया करो, तुरंत ऐसे खेलने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब देखो बात करें हमारे गेम प्ले के बारे में, यहाँ पे मैं आपको फुल सर्वाइवल दिखाऊंगा, फुल मतलब फुल सर्वाइवल, ठीक है। यहाँ पे किल वगैरह ज्यादा निकालता नहीं हूँ। अब देखो सिचुएशन ऐसा है, अगर आपका Conqueror बस होने ही वाला है यहाँ पे, तब आपको कैसे सर्वाइव करना है, और भाई अगर आप इवेंट पे जीरो किल पे फिनिश हो जाते हो तब आपको कैसे सर्वाइव करना है, लास्ट के सर्कल में कैसे सर्वाइव करना है, और दो तीन किल रहे तो भी कैसे सर्वाइव करना है, और भाई दो तीन किल के साथ प्लस कितना मिलता है वो भी देख लेना इधर पे, ठीक है। बाकी बात करूंगा कि हमारा जो टारगेट है, आज का टारगेट रिक्वायर्ड पॉइंट कितना है, कितने पे आज आपको Conqueror मिलेगा, और आपका जो सीजन के एंड का Conqueror पॉइंट है वो कितना तक जा सकता है, डेली का यहाँ पे कितना इंक्रीज हो रहा है, तो सारी बातें बताऊंगा, ठीक है। देखो यहाँ पे आज का जो Conqueror पॉइंट है वो रहेगा कुछ यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी पे, मतलब पाँच हज़ार पचास पॉइंट पे रहेगा, ऐसा कुछ, ठीक है। कुछ आगे पीछे दस पॉइंट मतलब पीछे रहेगा, आगे नहीं जाएगा। मेरे को ऐसा लग रहा है कि पचास पचास के ऊपर नहीं जाएगा, नीचे ही रहेगा, ठीक है। क्योंकि अभी के टाइम पे उतना ज़्यादा प्लस भी नहीं हो रहा है, और भाई ऊपर से बंदों का जिस लेवल का माइनस हो रहा है ना, क्या ही बताऊं, तो यहाँ पे सीन हो गया है, तो पॉइंट ज़्यादा भाग नहीं रहे हैं। अब जिस हिसाब से बंदों का यहाँ पे माइनस हो रहा है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सीजन का एंड वाला जो Conqueror पॉइंट है 5400 के ऊपर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। और इतना ही जाएगा, मेरे को ऐसा लग रहा है। तो देखते हैं अगर 5500 तक चला जाता है तो भी कोई दिक्कत की बात है नहीं भाई, यहाँ पे आपका इजी Conqueror हो जाएगा। यहाँ पे 5800 5700 तक जाता है तो भी भाई बंदे इजी Conqueror कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे बाकी यार 5200 5400 ऐसे पॉइंट जाएगा, बस हो गया।
अब भाई देख ही लो क्या ही मरे हैं यहाँ पे, बंदे का तुरंत हेडशॉट ही लग गया। खैर अपने भी गोलियां कनेक्ट हुई थी, डैमेज हुआ था, खैर कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। यहाँ पे सिचुएशन यही है, टॉपिक भी तो यही है कि अगर आप जीरो किल पे फिनिश हो जाते हो फिर आपको कैसे सर्वाइव करना है। अब देखो यहाँ पे बंदे नॉर्मली आपको बता देंगे कि भाई जाओ जाओ जोन के बाहर, वहाँ पे बैंडेज घिसो, सर्वाइव करो, पड़े रहो वहीं पे। लेकिन आपको वो चीज़ कैसे करना है वो मैं आपको करके दिखाता हूँ इधर पे, ठीक है। जैसे इधर पे लैंड करता हूँ, मेरे को दो गाड़ियाँ स्पॉट हो गई, एक कूप और एक बग्गी। अब इधर पे मैं ये सोच के लैंड कर जाता हूँ अपार्टमेंट्स पे सीधा कि चलो ये गाड़ियाँ तो अपनी ही है, इनको आराम से लास्ट में लूट के तब लेके चलेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो सिचुएशन ऐसा रहता है, अगर कंपाउंड्स के बगल में गाड़ी खड़ी है तो आप लोग को थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि भाई क्या पता कंपाउंड्स पे कोई बंदा हो और भाई गाड़ी के ऊपर कैंप करके बैठा हो, एकदम से निशाना लगा के बैठा हो कि कोई बंदा बस गाड़ी लेने ही आए, उसको भून दिया जाए और उसको तो भाई मज़ा आ जाएगा। खैर आपका क्या होगा आपको पता ही है। तो भाई ये सिचुएशन है, ऐसे अगर कंपाउंड्स के अगल बगल में गाड़ी हो तो भाई लेने मत जाया करो, पहले लूट लिया करो, थोड़ा होल्ड कर लिया करो। बाकी फिर आप भी ऐसे गाड़ियों पर कैंप कर सकते हो, जैसे यहाँ पे मैं कैंप कर रहा हूँ, क्योंकि भाई गाड़ी तो मेरी है, है ना, इसी गाड़ी के भरोसे मैं यहाँ पे बैठा हूँ। अगर कोई इस गाड़ी को लेके जाएगा तो मेरे को अच्छा थोड़ी ना लगेगा, इसीलिए यहाँ पे बैठा रहता हूँ। कोई बस आता तो उसको पकड़ के रगड़ देता। फिर यहाँ पे देख लो, जब ये रिकॉल वगैरह खत्म हो जाता है बंदों का, जब ये वाला सर्कल बनता है, और भाई सर्कल अपने से काफ़ी दूरी पे था, तो मैं सोचा ठीक है अब जोन में निकला जाए। भाई बाकी यार क्या कार है यार इस बंदे की, और इस कार का नाम क्या है मुझे ये भी नहीं पता। खैर क्या नाम है इसका कमेंट में बता देना। बढ़ते हैं सीधा लास्ट के सर्कल में। देखो यहाँ पे अब थोड़ा सा रोटेशन देखो, लॉबी यार हार्ड रहती है अभी के टाइम पे, सारी लॉबी आपको हार्ड ही मिल रही है, ठीक है। यहाँ पे बंदे यार काफ़ी तगड़ा वाला पुश कर रहे हैं इस सीजन में, तो भाई लॉबी हार्ड ही रहेगी। अब यहाँ पे देख लो डेथ सर्कल अभी बना नहीं था, और भाई पानी के साइड जो ये कंपाउंड था, मेरे को ऐसा लग रहा था कि इधर पे सर्कल बनेगा, भले ही थोड़ा सा बने, भले एज ही रहे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा ना थोड़ा सर्कल, थोड़ा ना थोड़ा सर्कल यहाँ पे रहेगा ही रहेगा। और आता हूँ यहाँ पे देख लो गाड़ी खड़ी कर लेता हूँ और शांति से अंदर घुस जाता हूँ। यहाँ पे वेट करता हूँ कि भाई दूसरा वाला जब तक सर्कल ना बन जाए शांति से यहीं पे बैठे रहते हैं, ठीक है। और भाई गाड़ी देख लो कैसे अपनी खड़ी किया हूँ, ताकि जैसे यहाँ पे सर्कल बने फटाक से फुर्र से गाड़ी लेके निकल जाए। अब यहाँ पे बैठता हूँ, थोड़ी देर तक वेट करता हूँ कि सर्कल बन जाए। अब सर्कल अपने पे बन गया था, भले ही थोड़ा सा यहाँ पे एज था, ठीक है, बट यहाँ पे सर्कल था। अब मैं सोचा ठीक है ये आगे वाला बार्न हाउस है जो है उसको होल्ड कर लिया जाए, क्योंकि वो अभी के लिए बढ़िया पोजीशन है। और अभी के लिए सर्कल में इससे बढ़िया मेरे को पोजीशन कोई दिख भी नहीं रहा था, तो मैं सोचा शांति से यहीं पे होल्ड करो, आगे जाने का कोई ज़रूरत ही नहीं है, फालतू में मारे जाएंगे। बाकी यार ये रोबोट वगैरह आपको दिखे कहीं भी पूरा सर्कल में ना, वो तो बस फोड़ो।
क्योंकि भाई अगर आप इनका जीना हराम नहीं करेंगे तो ये आपका जीना हराम कर ही देंगे, ठीक है। तो भाई इनको मारो, बस हो गया कैसे भी करके। अब देखो ऊपर एक लूफी भैया बैठे हैं जो कि बंदों को पीटे जा रहे हैं इधर पे, ये देखो। अब देखो इनके साथ हम क्या करते हैं। चलो नॉक कर दिया। मैं सोचा यार फिनिश तो मेरे को चाहिए क्योंकि किल तो अपने पास था नहीं। ओपन में जाता हूँ यहाँ पे नेट करने, फिर वाला नेट देखो, वैसे इंट्रो में आपने देख लिया होगा। चलो ये वाला नेट अगर आपको अच्छा लगा हो ना तो फटाफट लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना। बढ़ते हैं सीधा आगे। अब देखो अभी भी हमारा यहाँ पे टॉप टेन नहीं हुआ था, लगभग तेरह बंदे बचे थे। और भाई यहाँ पे शांति से आता हूँ, एज पे रुक जाता हूँ। यहाँ पे देख लो बगल में मेरे को दीज का कवर मिल गया, इधर पे गाड़ी का कवर मिल गया, तो शांति से यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। और हाँ, आप लोग हमेशा जोन के बाहर ध्यान दिया करो, ठीक है, क्योंकि जो जोन के अंदर वाले बंदे हैं उनको तो रोटेशन लेने का कोई मतलब है नहीं। बाकी जो जोन के बाहर बंदे रहते हैं ना वो हिल बैटल करते रहते हैं और आपको हिल बैटल करते करते कैसा धब्बा दे देंगे ना, कसम से आपके रूह तक कांप जाएगी। अब सामने एक बंदा स्पॉट होता है और भाई मुझे भी आगे ही जाना था, तो मैं सोचा थोड़ा सा ट्राई ले लिया जाए। टॉप टेन हो गया था यार, एम फोर होता नहीं तो भाई अपने पास कोई स्कोप होता तो ये बंदा अभी तक फिनिश हो चुका होता। मैं सोचा ठीक है बंदा थोड़ा ना थोड़ा पैनिक होगा, अगर हील भी कर लिया होगा फिर भी मैं इसको इजी फिनिश कर सकता हूँ, तो आगे बढ़ता हूँ। अब इसको भाई इजी फिनिश कर लेता हूँ, लेकिन इसको जैसे ही मारता हूँ ना ऊपर एक गाड़ी आती है इधर पे राइट में एक, ठीक है। और यहाँ पे लेफ्ट साइड से भी बंदे यहाँ पे एंट्री करते हैं। मैं सोचा थोड़ा सा हिल कर लिया जाए, और भाई हिल करने करने के चक्कर में यहाँ पे बंदा भाई उड़ के आ जाता है, देख लो सामने, तो भाई इसको इजी फिनिश कर लेता। अब यहाँ पे मैं सोचा ठीक है वन वन फाइट लेने की कोई जरूरत नहीं है, नेट है तो पहले नेट किया जाए, थ्रोएबल्स का यूज करो, ठीक है, ऐसे सिचुएशन में तो अच्छा रहेगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे घुस के मार ही देता ना तो मेरे लिए ज़्यादा बेटर था। कभी कभी यार डिसीजन में इधर उधर उल्टा सीधा हो जाता है, क्योंकि सीन देखो भाई फुटस्टेप आ गया था, बट काफ़ी यहाँ पे मैं लेट कर दिया यार, ठीक है। मैं सोचा नेट फेंक के मार ही दी हूँ, खैर कोई ना। यहाँ पे देख लो तीन किल के साथ हैशटैग सेवन फिनिश किया, फिर भी यार प्लस बहुत ही कम दे रहा है, प्लस जिस हिसाब से देना चाहिए ना, ना उतना नहीं दे रहा है। मेरे को कम से कम सत्रह का अठारह का प्लस देना ही चाहिए था, ठीक है। अब ये हमारा सेकेंड गेम प्ले। बाकी यार यहाँ पे थोड़ा सा नेटवर्क का भी सीन है, बंदे को बैठाता हूँ उठ जाता है अपने से।
अब भाई शॉर्ट्स पड़ने लगे, नीचे आता हूँ। अब यहाँ पे सीन देखो, ये नीचे पैराशूट से एक बंदा नीचे गिरा, ठीक है। मैं सोचा ठीक है बंदा निहत्था होगा, चल के मार दिया जाए, लेकिन सीन देखो भाई बंदे के पास गन रहती है और गन आई कहाँ से, मेरे को ना यही नहीं सब, समझ में आ रहा था। अगर आपको समझ में आ जाए किसी भी यार हालत में तो मेरे को यार प्लीज यार कमेंट में बता देना, समझा देना। बाकी यार इसके पास लूट कितनी थी वो भी इधर पे आप देख लो। मतलब भाई ये लैंड कहाँ किया और इसको इतना लूट कैसे मिल गया। बाकी ये वाला स्प्रे आपको कैसा लगा ये, ये मेरे को कमेंट में बता देना यार। क्या ही गिराया हूँ, तो इसके लिए लाइक वगैरह कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आप नए हो तो। यहाँ पे हमारा दो किल हो जाते हैं। बाकी देख लो भाई बंदे के पास क्या ही लूट थी। यहाँ पे भाई जेट पैक वगैरह सब मिल गया था पता नहीं कहाँ से। अब इसकी गाड़ी उठाता हूँ, काफ़ी घुमाने के बाद फाइनली यहाँ पे मेरे को एक बोट मिल भी जाता है। अब इस बोट को मार के हमारे तीन किल हो गए थे। अब आता हूँ, मैं सोचा ठीक है जब तक यहाँ पे रिकॉल अपना खत्म होने वाला नहीं रहता तब तक इधर पे थोड़ा सा लूट कर लिया जाए। अब लूट करके जैसे ही इधर पे आता हूँ ना, यहाँ पे सीन देखना क्या होगा। मेरे पास जेट पैक था तो मैं सोचा उड़ के सीधा पीछे से जाऊंगा और बंदों को चापूंगा, बट यहाँ पे सीन देखो। चलो भैया जी आए और भैया जी गए। भैया जी को मार के यहाँ पे हमारे चार किल हो गए थे। खैर यहाँ पे इनकी गाड़ी ठुक गई थी मेरे को कुछ चलने के चक्कर में। चलो अभी तक तो इजीली हमारे चार किल हो गए थे। जेट पैक का यूज करके ऊपर जाता हूँ। यहाँ पे आप थोड़ा सा प्लेयर्स इन एरिया में ध्यान दो, केवल दो दिख रहा है। अब केवल दो दिख रहा है तो इसका मतलब यही हो सकता है कि जो लास्ट का बंदा है वो कहीं ना कहीं नीचे ही होगा, क्योंकि भाई नीचे बंदों को फिनिश किया होगा तो वहीं पे रह गया होगा। बट यहाँ पे सीन देखो, मैं सोचा ठीक है ऊपर भी कोई बंदा हो सकता है यार, यहाँ पे थोड़ा सा सावधान तो था, बट मैं सोचा अभी के टाइम पे यहाँ पे कोई बंदा है नहीं तो आगे जाते हैं। बट देखो मेरे को सरप्राइज क्या मिलता है। अब भाई यहाँ पे मेरे साथ कसम से स्कैम हुआ। यहाँ पे यार प्लेयर्स इन एरिया टू दिख रहा था, लेकिन यहाँ पे बंदे कुल मिला के तीन रहते हैं। बाद में पता चला, खैर कोई ना, यहाँ पे अपने अच्छे खासे चार किल हो गए थे इवेंट पे, तो बाकी दिक्कत की कोई बात थी नहीं। अब भाई वैसे ही करना है जैसे अभी मैं पीछे वाले मैच में बताया कि आपको जोन के बाहर जाना है कहीं भी। और गाड़ी यहाँ पे मेरे को दिख गई थी कि उधर पे स्क्वाड हाउस के साइड में गाड़ी है, ठीक है, बग्गी थी, तो लेने नहीं जाता क्योंकि मेरे को डर लग रहा था स्क्वाड हाउस में कोई बंदा रहा तो पीट देगा। अब यहाँ पे एक बोट आता है, बोट को मार के यहाँ पे हमारे पाँच किल इजीली हो जाते हैं। अब देखो बग्गी वग्गी लेके मैं लास्ट के सर्कल में एंट्री कर चुका था। यहाँ पे सामने वाला शेक पे बंदा था, तो मैं एक गड्ढे में रुक सकता था, अगर गड्ढे में रुक जाता तो मेरे लिए फायदा होता। बट यहाँ पे सिचुएशन देखो, सीन देखो, एक बंदा उड़ के आ रहा है, एक बंदा यहाँ पे गाड़ी से ऊपर गया। अब वो सोचा जो बंदा उड़ के आ रहा है ना उसको फिनिश कर देगा, लेकिन ऐसी गलती मत करा करो भैया।
अब देखो ये बंदा उसको फिनिश करता है और इसको दूर से कोई बंदा फिनिश कर देता है तो यहाँ पे आपके किल निकालने का कोई मतलब नहीं रह गया, आपको प्लस तो बिल्कुल मिला ही नहीं होगा। एक किल में आपका क्या उखड़ जाएगा मेरे को ये बताओ। तो सबसे बढ़िया है आप लोग सर्वाइव करने पे ध्यान दिया करो, ठीक है। यहाँ पे देख लो मेरे को पोजीशन नहीं मिल रहा था, तो मैं सोचा यार अब मेरे को चलना चाहिए, जो आगे ये झोपड़ियाँ है, अब भाई किसी भी झोपड़ी में आराम से बैठ जाऊँगा तो होल्ड कर लूँगा। यहाँ पे मेरे को बंदे स्पॉट होते हैं, लेकिन ये बंदा जेट पैक का यूज़ करके ऊपर गया, तो मैं सोचा ठीक है जैसे इधर पे आता हूँ भाई दूसरे बंदे का भी मेरे को सरप्राइज मिल जाता है। और कहीं ना कहीं मेरे को यार ऐसा डाउट हो गया कि यहाँ पे मैं आके फंस गया, क्योंकि पता चल गया था कि इनका भाई किसी ना किसी सिचुएशन में इनका टीम अप जरूर है, ठीक है। अब देख लो नेट आता है यहाँ पे, अगर हिल करने का गलती करता ना तो भाई बंदे पुश भी करते थे, वैसे भी पुश कर देते हैं। अब इन चूतियों का यहाँ पे टीम अप है तो भाई क्या ही कर सकते हैं। अपना अच्छा खासा मैच खराब कर देने तो आई इस मैच में कम से कम भाई अठारह बीस का प्लस मिल ही जाता। खैर वैसे भी नौ का ही प्लस मिला। यहाँ पे इसकी केडी वगैरह देख लो, मैं रिपोर्ट कर देता हूँ बिना मतलब का। और यहाँ पे मेरे को यार अनफेयर टीम अप वाला रिपोर्ट करना चाहिए था। बाकी भाई इनकी केडी अच्छी खासी है, छः की केडी है, साठ मैच में दस के दस मैच विन किए हैं। अच्छे खासे प्रो प्लेयर हो तो आपको ऐसे चूती वाली हरकत नूबड़ों वाली करने की क्या ज़रूरत है, मेरे को ये बताओ यार। खैर कोई ना, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।